Common and proper noun, इन दोनों को हम एक साथ डिफाइन करने वाले हैं। Now what is common noun? Name of common people, places, things and common animals. यानी ये जो होते हैं ये आम लोगों, आम जगहों, आम चीज़ों आ, और आम जानवरों के नाम होते हैं। नाउ एक सेकंड, आम जो लफ्ज़ होता है ना आम, इसके दो सेंसेस होते हैं। एक होता है आम यानी ये चीज़ आम है यानी सादा है, और दूसरा आम होता है कि ये चीज़ आम है मतलब ये हर जगह है, हर किसी के पास है, हर कोई इसे यूज़ करता है, ये हर जगह है, एवरीवेयर आम है, बहुत आम है। तो यहाँ पर जो है आम का सेंस कौन सा है, यानी हर जगह वाला, यानी हर जगह इस्तेमाल होने वाला, ठीक है। तो आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना, यानी आम का मतलब आपको सादा आम, सादा चीज़ वो नहीं लेना यहाँ पर, ठीक है। और Proper Noun इसके उलट, अपोजिट टू दिस क्या होते हैं, name of particular people, places, things and particular animals. यानी ये जो होते हैं ये ख़ास, पर्टिकुलर का मतलब होता है ख़ास, ये ख़ास लोगों, ख़ास जगहों, ख़ास चीज़ों और ख़ास जानवरों के नाम होते हैं। अब आपको हो सकता है थोड़ी कंफ्यूजन हो, लेकिन जब आप एग्जांपल्स पे हम देखेंगे तो फिर ये आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी और आपको Common Noun और Proper Noun अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड हो जाएंगे। अब जो Common Noun के एग्जांपल्स हैं, जैसे बॉय, बॉय ये एक कॉमन पर्सन का नेम है। अब देखें बॉय को हम कॉमनली यूज़ कर सकते हैं, सभी जो भी लड़के हैं, मैं भी हूँ, आप भी होंगे, तो जो भी बॉयज़ हैं यानी लड़के हैं, उन सब के लिए हम ये कॉमन वर्ड बॉय इस्तेमाल कर सकते हैं। जबकि अगर हम अली देखें, ये अली भी बॉय का नेम है, लेकिन ये Proper Noun है। क्यों? क्योंकि इसे हम कॉमनली सब बॉयज़ के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो यही डिफरेंस है, यानी Common Nouns वो होते हैं जो सब के लिए हम इस्तेमाल कर सकें, और Proper Nouns वो होते हैं जिनके हों सो वही होंगे, औरों के लिए हम इस्तेमाल नहीं कर सकते। जैसे बॉयज़ आप भी हैं, मैं भी हूँ, ठीक है। अली, अली जो होंगे सो होंगे, ठीक है। अली वो नाम है जो हम सब बॉयज़ के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। आई बात समझ में? इसी तरह पार्क एक कॉमन प्लेस का नाम है और गुलशन पार्क ये प्रॉपर प्लेस का नाम है, ठीक है। पार्क यानी हमारे सिटी में जो पार्क है, आपकी सिटी में, आपके इलाके में जो पार्क है, उन सबको हम पार्क कह सकते हैं। लेकिन गुलशन पार्क क्या हम सभी पार्कों को कह सकते हैं? नहीं, गुलशन पार्क जो है सो है, तो ये Proper Noun है। ओके, पेन ये कॉमन थिंग का नेम है, पेन ये भी पेन है, आपकी भी, आपके पास जो है वो भी पेन है, यानी जो तमाम तर पेन्स हैं उनको हम पेन कह सकते हैं। लेकिन जो डॉलर पेन है डॉलर पेन हम सब पेन्स को नहीं कह सकते क्योंकि डॉलर एक पर्टिकुलर कंपनी है, उनकी अपनी पहचान होती है, ठीक है। तो सब पेन्स को हम डॉलर पेन्स नहीं कह सकते, तो ये अब कॉमन में से प्रॉपर हो गया, ठीक है। लॉयन ये कॉमन एनिमल का नेम है। लॉयन यानी आपके पास जो लॉयन होगा, जो मेरे पास होगा, जो किसी और के पास होगा, आ, वो उन सब को हम लॉयन ही कहेंगे, ठीक है। अब अफ्रीकन लॉयन यानी अफ्रीका वाला जो शेर है, अब तमाम जो भी लॉयंस हैं हमारे कंट्री में, पाकिस्तान में, इंडिया में, तो क्या हम उनको अफ्रीकन लॉयन कह सकते हैं? नेवर। तो इसीलिए ये Proper Noun हो गया। लेकिन लॉयन ये Common Noun है, कॉमन एनिमल का नेम है। जो हम पाकिस्तान में जो लॉयन है उसको भी लॉयन कहेंगे, इंडिया में जो है उसको भी लॉयन कहेंगे, अफ्रीका में जो है उसको भी लॉयन कहेंगे, ठीक है। लेकिन अब जब अफ्रीकन हमने कह दिया तो ये कॉमन में से क्या हो गया, पर्टिकुलर नेम हो गया।